नमस्कार। वैसे मैं अंग्रेजी के अलावा दो और अंतर्राष्ट्रीय भाषाएं जानता हूं जिसमें मैं अपनी बात आसानी से कह के आप पर इंप्रेशन जमा सकता था, लेकिन चूंकि आज स्वतंत्रता दिवस है और आज हमारा हिंदुस्तान आजाद हुआ था, तो मैं चाहता हूं कि मैं जो कुछ भी बोलूं दिल से बोलूं और आप इसे दिल से सुनो। सबसे पहले तो हम सभी भारतीयों को और आप सभी जो हमारी वीडियो को देख रहे हैं उन सभी को हमारे 75वें स्वतंत्रता दिवस 75th independence day की बहुत सारी शुभकामनाएं। आज स्कूलों में, कॉलेजेस में, ऑर्गेनाइजेशंस में और ऑफिसेज में Independence Day मनाया जाएगा, जहां पर हमारा तिरंगा झंडा फहराया जाएगा, मिठाइयां बांटी जाएंगी, बहुत सारे फंक्शंस भी होंगे। लेकिन एक बात है जो मैं अपील करना चाहूंगा आपसे, हमारा भारत जिसे आज हम भारतवर्ष भी कहते हैं प्यार से, the world's most invaded country, लगभग 200 से ज्यादा बार आक्रमणकारियों द्वारा आक्रमण किया हुआ देश, और इसके बावजूद भी लगभग 100 सालों तक हम अंग्रेजों के गुलाम रहे और इसके बावजूद भी लगभग 45 ट्रिलियन डॉलर, यानी अगर इसे रुपयों में कन्वर्ट किया जाए तो 3375 लाख करोड़ रुपए अंग्रेज हमारे देश से लूट के लेके चले गए। ये पैसा इतना ज्यादा है ना कि आज अगर इंडिया और इंग्लैंड की जीडीपी दोनों कंबाइन कर दी जाए ना, फिर भी ये रुपया उससे 17 गुना ज्यादा है। आप समझ सकते हो कि कितना पैसा अंग्रेज यहां से भारत से लूट के ले गए। लेकिन फिर भी इन सारी चीजों के बावजूद हमें गर्व है कि हम भारतीय हैं। सिर्फ इसलिए नहीं कि भारत आज दुनिया का तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, सिर्फ इसलिए नहीं कि भारत आज दुनिया का सबसे बड़ा डेमोक्रेटिक कंट्री है, और इसलिए भी नहीं कि भाई दुनिया भर में चार जो मुख्य धर्म हैं, हिंदुइज्म, इस्लाम, सिखिज्म और जैनिज्म, इन चारों धर्मों का जन्म स्थल है भारत, इसलिए नहीं, बल्कि हमें इस बात पर गर्व है कि भाई 121 भाषाएं बोले जाने के बावजूद, 270 मातृभाषाएं बोले जाने के बावजूद हमें गर्व है कि भाई हम एक हैं। 29 अलग-अलग राज्यों में रह रहे 135 करोड़ भारतीय के दिलों में भारतीय होने का एहसास एक है। हम आज आजाद हैं, हम आज आजाद हैं कि जो हम कहना चाहें वो हम कह सकते हैं, हम अपनी बात रख सकते हैं। हम आजाद हैं कि हम भारत के किसी भी कोने में जाकर रह सकते हैं और हम आजाद हैं कि हम भारत के किसी भी कोने में अपने मनपसंद का व्यवसाय कर सकते हैं। और आज हम जो ये आजादी अपना खैरात, अपना जन्मसिद्ध अधिकार मानते हैं ना, वो हमें खैरात में नहीं मिली है, बल्कि किसी मां के 12 साल के बेटे बाजी रावत ने अपनी जान गंवाई है और किसी 63 साल के बुजुर्ग लाला लाजपत राय ने अपने सर पर लाठी खाई है, तब जाकर हमें ये आजादी, ये इंडिपेंडेंस, हमारा भारत आजाद भारत कहलाने लगा है। आप इन बलिदानों को याद रखो ना रखो, आप इन महान पुरुषों को याद रखो या ना रखो, या अपनी आजादी कितनी मुश्किल से मिली है आप इसे याद रखो ना रखो, लेकिन एक बात याद रखना कि आज 15 अगस्त यानी Independence Day का जब सेलिब्रेशन खत्म होगा कल यानी 16 अगस्त को किसी रास्ते पर, किसी दरवाजे पर, किसी स्कूल में अगर फर्श पर आपको तिरंगा गिरा हुआ दिख जाए तो उसे उठा जरूर लेना, उसे उठाकर माथे पर जरूर लगा लेना, क्योंकि ये तिरंगा हमें खैरात में नहीं मिला है। न जाने कितने बच्चों ने, न जाने कितने बुजुर्गों ने, न जाने कितने जवानों ने अपनी जान गंवाई है सिर्फ इस झंडे को ऊंचा रखने के लिए, इस भारत माँ का सर ऊंचा करने के लिए। तो आप सभी से अपील है कि भाई किसी भी झंडे को जमीन पे ना गिरने दें, और अगर गिरा भी है तो उसे उठाएं और किसी ऐसी जगह लगाएं जहां पर वो हमेशा फहराता रहे और हमारी शान में कसीदे पढ़ता रहे। वो कहते हैं ना कि मिस्र, यूनान और रोम सब मिट गए जहां से, अब तक मगर बाकी है नामो निशा हमारा। कुछ बात है कि मिटती नहीं हस्तिम हमारी, सदियों रहा है दुश्मन दौरे जमा हमारा, और सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। जय हिंद, जय भारत।